हेलो मेरे जीनियस दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने एजुकेशनल चैनल में जिसका नाम है न्यू इस्टेडी प्लानेट तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हैं आप और आपकी तैयारिया सब कुछ अच्छे से चल रही होंगी दोस्तों आज का जो टॉपिक है आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है सामान निग्यान सामान निग्यान में आज हम पढ़ेंगे प्रमुख अंतरराश्टी दिवस के बारे में तो ज्यादा समय ना गवाते हुए आए शुरू करते हैं आज का अपना पहला प्रश्न हमारा आज का पहला प्रश्न है बिश्व परियतन दिवस कम मनाया जाता है आप्शन है आठ सितंबर, सत्ताइच सितंबर, चौदा सितंबर या फिर पाच सितंबर क्या हो जाएगा सही उतर हो जाएगा आप्शन नंबर बी, सत्ताइच सितंबर, 27 सितंबर को विश्व परियतन दिवस के रूप में मनाया जाता है अगला प्रशन है निम्नलिखित में से आठ मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है आप्शन है बिस्व परियावरर दिवस, अंतर राश्टी महिला दिवस, बिस्व जनसंख्या दिवस या फिर बिस्व एट से दिवस तो यहाँ पे जो सही उतर हो जाएगा सब को पता होगा क्योंकि बहुत बार पूछा जाता है आप्शन नमबर B यहाँ पे सही हो जाएगा अंतर राश्टी महिला दिवस ठीक है और अगर बात करें आप्शन नमबर A बिस्व पर्यावरर दिवस तो यह कम मनाया जाता है यह मनाया जाता है पांच जून को ठीक है इसको भी आप याद रखिए आप्शन नमबर C जो है विश्व जनसंख्या दिवस ये कम मनाया जाता है ये मनाया जाता है ग्यारा जुलाई को ठीक है ग्यारा जुलाई को मनाया जाता है और बचा यहां भी आप्शन नमबर D विश्व एट्स दिवस ये कम मनाया जाता है एक दिसंबर को ये मनाया जाता ह ये भी जानकारी अच्छी है तो इसलिए आप इसको नोट कर लिजिए अगला प्रश्ण है बिश्व मानवा धिकार दिवस कब होता है बिश्व मानवा धिकार दिवस कब होता है आप्शन है 4 जुलाई 8 अगस्त 20 अक्टूबर या फिर 10 दिसम्बर यहाँ पे जो सही उतर हो जाएगा वो हो जाएगा 10 दिसम्बर तो यहाँ पे कौन सा अप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा अप्शन नमबर D 10 दिसम्बर को बिश्व मानवा धिकार दिवस मनाया जाता है नेक्ट्ट क्वेशन है बिस्व परिवेश दिवस कम मनाते हैं किस मार्च को तेश मार्च को पाँच जून को या फिर पाँच अक्टूबर को क्या हो जाएगा इसका जो सही उतर हो जाएगा वो हो जाएगा 5 अक्टूबर को यानि option नमबर D यहाँपे सही हो जाएगा विजव परिवेश दिवस कम मनाते हैं 5 अक्टूबर को Next question है निम्नलिखित में से कउन सा दिवस 24 माई को मनाया जाता है निम्नलिखित में से कौन सा दिवस 24 माई को मनाया जाता है आप्षन है जैव बिबित्ता दिवस, राष्ट्र मंडल दिवस, बिस्व डाक दिवस या फिर बिस्व रेड क्रास दिवस कौन सा उत्तर यहाँ पे सही हो जाएगा 14 माई को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो सही उतर हो जाएगा यहाँ पे option number B हो जाएगा राश्ट्र मंडल दिवस 24 मई को राश्ट्र मंडल दिवस मनाया जाता है और अगर बात करें जैयो बिबित्ता दिवस की तो जैयो बिबित्ता दिवस जो होता है वो कम मनाया जाता है 29 दिसंबर को मनाया जाता है हैं अफ्रेका दिवस कब मनाया जाता है हमारा अगला प्रश्ण है अफ्रेका दिवस कब मनाया जाता है 25 जुन को 25 मई को 5 जुन को या फिर 11 जुलाई को कौन सा उत्तर सही हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा यहां पे 25 मई को 25 मई को कौन सा उप्षन सही हो जाएगा यहां प अगला प्रस्ण है वर्ड हेरिटेज डे कम मनाया जाता है वर्ड हेरिटेज डे कम मनाया जाता है 7 अप्रेल को 18 अप्रेल को 3 माई को या फिर 21 माई को कौन सा उत्तर सही हो जाएगा यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा अगला जो हमारा प्रशन है वो है अंतर राष्टी स्ताक्षर्टा दिवस कम मनाया जाता है 8 सितंबर को, 18 सितंबर को, 18 अक्टूबर को या फिर 8 अक्टूबर को कम मनाया जाता है यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आठ सितंबर को आठ सितंबर यानि आप्षन नमबर यहाँ पे यह सही हो जाएगा चलिए अगला प्रश्ण है निम्नलिखित में से एक मई को किस दिवस के रूप में मनाते हैं? निम्नलिखित में से एक मई को किस दीवस की रूप में मनाते हैं आप्षन है अंतरराष्टी महिला दीवस, इंटरनेशनल पीस डे, अंतरराष्टी स्रमिक दीवस या फिर विस्व आदिवासी दीवस काउन सा उत्तर यहां पे सही हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा अंतरराष्टी स्रमिक दीवस, आप्षन नमबर सी यहां पे सही हो जाएगा एक मई को मनाते हैं क्या अंतरराष्टी स्रमिक दीवस और अगर बात करें तो यह आप जानते ही हैं अंतरराष्टी महिला दीवस कम मनाया जाता है 8 March को मनाया जाता है International Peace Day की अगर बात करें तो ये 21 सितंबर को मनाया जाता है और विश्व आदिवासी दिवस की अगर बात करें तो ये 9 अगस्त को मनाया जाता है अगला प्रशन है अंतर राष्टी सूर्य दिवस का मनाया जाता है तीन मार्च को, तीन मई को, चार जोन को या फिर एक दिसंबर को तो यहां पे जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन मई को तीन मई आप्षन नमबर भी यहां पे सही हो जाएगा तीन मई को Next question है बिश्व जलस तंगरक्षर दिवस का दिन कौन सा है बिश्व जलस तंगरक्षर दिवस का दिन कौन सा है किस मार्च 22 मार्च, 23 अप्रेल या फिर 22 अप्रेल कौन सा सही हो जाएगा बिश्व जलस तंगरक्षर दिवस सही उत्तर हो जाएगा 22 मार्च को 22 मार्च यानि आप्षन नमबर यहां पे भी सही हो जाएगा अगला प्रश्ण है निम्नलिखित में से बिश्व तमबाकू निशेध दिवस कब है? 31 मार्श को 31 माई को 11 अप्रेल को या फिर 5 जून को क्या हो जाएगा? तमबाकू निशेध दिवस कब है? सही उतर हो जाएगा 31 माई को 31 माई option numbers भी यहाँ पे सही हो जाएगा 31 माई को बिश्व तमबाकू निशेध दिवस मनाया जाता है अगला प्रश्ण है अंतरराष्टी सांती और अहिंसा दिवस कब होता है? अंतरराष्टी यह सांती और अहिंसा दिवस या फिर इंटरनेशनल पीस डे भी इसको कह सकते है तो 21 सितंबर को मनाया जाता है 22 सितंबर को मनाया जाता है 21 दिसंबर को मनाया जाता है या फिर 22 दिसंबर को मनाया जाता है तो क्या उत्तर हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे 21 सितंबर को. 21 सितंबर यहाँ पे सही हो जाएगा. आप्शन नमबर A यहाँ पे सही माना जाएगा. अगला प्रश्न है बिश्व मानक दिवस कब होता है? 15 अक्टूबर को, 13 नवंबर को, 14 अक्टूबर को यहाँ फिर 24 सितंबर को. क्या हो जाएगा? बिश्व मानक दिवस जो सही उत्तर हो जाएगा 14 अक्टूबर को. 14 अक्टूबर यानि आप्शन नमबर सी यहां पे सही हो जाएगा विश्व मानक दिवस 14 अक्टूबर को मनाया जाता है अगला प्रस्ण है हाल ही में संग्युक्त राष्ट संगन ये 2 अक्टूबर को किस दिवस के रूप में घोशित किया है अंतरराष्टी स्थान्ती वा अहिंसदीवस यानि इंटरनेश्णल पीस्डे या फिर अंतरराष्टी अहिंसदीवस या फिर विश्व स्वास्थ दिवस या फिर उपरोक्ट्यमें से कोई नहीं क्या हो जाएगा यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आप्शन नमबर B अंतर राश्टी अहिंसा दिवस महात्मा गाधी की याद में संग्युक्त राश्ट संग ने 2 अक्टूबर को किसके रूप में गोसित किया है अंतर राश्टी अहिंसा दिवस के अगला प्रस्ण है दास्ता निवारण हे तु संग्युक्त राष्ट्र का अंतर राष्टी दिवस कम मनाया जाता है दो दिसंबर, 10 दिसंबर, 1 दिसंबर या फिर 23 दिसंबर, क्या हो जाएगा? सही उत्तर इसका हो जाएगा, यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा 2 दिसंबर, यानि option number यहाँ ए सही हो जाएगा 2 दिसंबर को दास्ता निवारण हे तु संग्युक्त राष्ट का अंतर राष्टी दिवस मनाया जाता है अगला प्रश्ण है अंतर राष्टी सिक्षक दिवस कम मनाया जाता है? आज सबको पता होगा बहुत ही आसान क्वेश्टन है अंतर राष्टी सिक्षक दिवस कम मनाया जाता है 5 सितंबर को, 5 अक्टूबर को, 14 सितंबर को या फिर 9 अक्टूबर को, क्या हो जाएगा? यहाँ पे इंटरनेशनल की बात हो रही है अंतर राष्टी सिक्षक दिवस, तो यहाँ पे जो सई उतर हो जाएगा, आप्शन नंबर 2 हो जाएगा, 5 अक्टूबर को, 5 अक्टूबर को इंटरनेशनल टीचर्स डे मनाया जाता है अगला प्रश्ण है, निमनलिखित में से काउन सा दिवस 21 मार्च को होता है, विश्व उपभुगता अधिकार दिवस, विश्व वान की दिवस, वैलेंटाइन दिवस, या फिर विश्व मितब्याईता दिवस क्या हो जाएगा, जो सही उतर हो जाएगा, वो हो जाएगा विश्व वान की दिवस, आप्शन नमबर D यहाँ पे सही हो जाएगा, विश्व वान की दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है ठीक है बाकि जो तीन आप्शन बचे है विश्व उपभोकता दीवस ये कम मनाया जाता है ये मनाया जाता है 15 मार्ज को नोट कर लीजिए और आप्शन नंबर C वैलेंटाइन डीवस जो मनाया जाता है सब को पता होगा पताने की जरूरत नहीं है 14 फरवरी को और जो option number D है विश्व मितब्याइता का जो दिवस है विश्व मितब्याइता दिवस कम मना जाता है ये मना जाता है 30 October को मना जाता है अगला प्रश्ण है निमनलिखित में से 10 December को क्या मना जाता है विश्व एट्स दिवस मानवा दिकार दिवस संग्युक्त राष्ट दिवस या फिर विश्व स्वास्थ्य दिवस कौन सा उत्तर सही हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे option number B मानवा दिकार दिवस 10 December को मानवा दिकार दिवस मनाया जाता है अगला और आखरी प्रस्ण है निम्नलिखित में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर संग्युक्त राष्ट दिवस 24 अक्टूबर विश्व स्वास्थ दिवस 7 अप्रेल विश्व मानवा दिकार दिवस 1 December कौन सा उत्तर सही हो जाएगा यहां पे आप्षन नमबर D 1 December क्योंकि 1 December को 208 से दिवस मनाया जाता है 202 मानवा दिकार दिवस जो मनाया जाता है वो 10 December को मनाया जाता है बाकि जो आप्षन है A, B, C विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर को सही है संजुक्त राष्ट दिवस 24 अक्टूबर को यह भी सही है और 20 स्वस्वास्त दिवस 7 अप्रेल को मनाया जाता है यह भी सही है तो दोस्तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही अगले वीडियो में एक नए टापिक के साथ मिलेंगे नए प्रश्णों के साथ मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार और हाँ अगर आप हमारे वीडियो पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें